Guys welcome to our channel Mister Sunlight और सनलाइट के इस बेहतरीन और ख़ास एपिसोड में हम बात करेंगे जो आपने अभी न्यूज़ सुनी होगी या आप नहीं भी सुना तो हम बात कर लेते हैं US authorises use of antiviral drug remdesivir जो यूएस ने ऑथराइज़ कर दिया है जो ड्रग है इबोला वायरस का जो ड्रग है उसको कोरोना वायरस के ट्रीटमेंट के लिए। इबोला वायरस आपको पता होगा बहुत ख़तरनाक बीमारी थी और मतलब डेथ डेथ रेट इसका ही बहुत ज़्यादा था, लेकिन ये ज़्यादा अफेक्ट नहीं कर पाई, पेंडेमिक जैसा बन नहीं पाई। लेकिन अब जो कोरोना वायरस एक पेंडेमिक की तरह है, उस हिसाब से अगर हमें अभी तक इसकी वैक्सीन तो आ, लोग साइंटिस्ट बना रहे हैं, कंपनीज़ बना रही हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ लगी हुई हैं, लेकिन तब तक के लिए वो सितंबर अक्टूबर तक उन्होंने बात करी है कि इसके डोज आने लगेंगे। लेकिन अगर हमें अभी बात करनी है करंट सिचुएशन की तो अभी मई है, अभी मई से अगर हम सितंबर अक्टूबर की सोचेंगे तो बहुत महीने हैं और इस महीने में अगर लॉकडाउन ही चलता रहा तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा ठप पड़ जाएंगी और हमें ऐसा अपनी कंट्री की जो ग्रोथ है बहुत ज़्यादा धीमी हो जाएगी, रुक जाएगी और मुश्किल हो जाएगा कवर करने के लिए। तो यहाँ पे जो गिलेड फार्मास्यूटिकल कंपनी है उसने बात करी है, यहाँ पर बता देता हूँ जो इन कंपनी कैलिफोर्निया शुड, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो इबोला वायरस का जो ड्रग है उसको एक मैजिकल बुलेट की तरह तो नहीं देखा जाना देखा जाना चाहिए, क्योंकि ये एज सच ऐसा कुछ नहीं है कि ये कोई चमत्कार कर देगी, लेकिन ऐसा है कि ये जो सिम्टम्स जैसे रिकवरी रेट है उसको बढ़ा देगी। जो रिकवरी लोगों की पहले पंद्रह दिन में हो रही थी वो रिकवरी क्या कर देगी, ग्यारह दिन में ही कर देगी। और कहीं ना कहीं ऐसा ये इसलिए कर पा रही क्योंकि जो क्योंकि इबोला भी एक वायरस था और कोरोना वायरस भी एक वायरस है, तो दोनों वायरस अगर कोई वायरस होता है उसको होस्ट चाहिए होता है बॉडी के अंदर, मतलब वो हमारी बॉडी को यूज़ करता है ना अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए, और अपने आप को ज़िंदा ही नहीं अपने आप को रेप्लिकेट करने के लिए। तो कहीं ना कहीं लोग ये बता रहे हैं जो फार्मास्यूटिकल कंपनी और जो एफडीए दावा कर रही है कि ये इसको रेप्लिकेट करने से रोकेगी, तो हम इसी बारे में बात करते हैं थोड़ी सी कि ये रेप्लिकेट करने से रोकेगी तो इससे फ़ायदा क्या होगा। देखिए रेप्लिकेट यानी कि इसको बढ़ बढ़ाने से, यानी एक से दो जब वायरस हो जाता है, जैसे वायरस वन है फिर अब ये बढ़ जाएगा दो हो जाएगा, फिर दो वायरस चार हो जाएंगे, ऐसे करके ऐसे करके तो फिर ये बढ़ते जाएंगे और बॉडी में ऐसे करते करते पहले आपको लगता है कि आप तो बिल्कुल हेल्दी हो, लेकिन आपको चौदह पंद्रह दिन बाद आपको लगता है यार बिल्कुल सिम्टम्स आने लग जाते हैं। तो ये ऐसे ही होता है कि पहले तो छो, छोटा सा आता है फिर वो बढ़ते जाता है बढ़ते जाता है। तो इसी हिसाब से वायरस का डिटेल मतलब इबोला वायरस जो है उसकी जो वैक्सीन है वो भी कहीं ना कहीं इसको ही ऐसे स्टॉप करने के लिए, तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि क्या है ये हेल्पफुल हो सकती है क्या, क्योंकि अब देखिए जो कंपनी से प्रोड्यूस कर रही है उसकी तारीफ़ भी कर रहे हैं, जो एफडीए जिसने प्रोड्यूस किया है, जो फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन है यूएस का, उसने तारीफ़ करते हुए कहा है कि पहले हमें प्राउड होता है कि हमने कोई ना कोई थेरेपी भी निकाल दी है इस इस टाइम पर जब अभी कोई वैक्सीन नहीं है तो हम प्राउड होता है। लेकिन क्या ये रेमडेसिविर वैक्सीन का जो दावा फार्मास्यूटिकल कंपनी कर रही है क्या इतना सही है? ये खुद कहते हैं कि इसके जो पॉसिबल सीरियस साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, देखिए लिखा हुआ है पॉसिबल सीरियस साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, और ये रेमडेसिविर एक एक्सपेरिमेंटल मेडिसिन है जिसकी हम सेफ्टी और एक्सपेरिमेंटल चीज़ें होती है ना, जो कि हम अभी हम कोई ऐसे फाइन बिल्कुल वो एक पर्टिकुलर चीज़ नहीं है, एक्सपेरिमेंटल है, वो हो भी सकती नहीं भी हो सकती है, और वो कहीं कहीं ना कहीं जाकर वो सही भी कर सकती है नहीं भी कर सकती। तो हमें देखना पड़ेगा क्या ये सही कर सकती है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो बिल्कुल एक हाँ थपथपाई है, पीठ किसने थपथपाई है इनकी? प्रेसिडेंट ट्रंप ने। क्यों? क्योंकि अब देखिए चुनाव आने वाले हैं और चुनाव के टाइम पे अब कुछ तो रहना चाहिए ना ट्रंप के पास। इतनी उन, उनकी इकॉनमी पूरी लॉस में जा चुकी है, जो इन्होंने इकॉनमी पिछले पाँच साल में बनाई थी वो सारी लॉस में गई, तो अब उनके पास कुछ काम नहीं है दिखाने को, या जो है वो इतना अच्छा नहीं है दिखाने के लिए, तो अब कुछ ना कुछ तो दिखाएँगे कि अब कोरोना वायरस के टाइम पर उन्होंने खाली हाथ तो बैठेंगे नहीं, नहीं तो लोग कहेंगे तुम तो खाली हाथ बैठ के रह गए। तो यही है कि अब वो वोकल सपोर्टर हैं कि वो बिल्कुल इसको बढ़ावा दे रहे हैं कि हाँ कुछ ना कुछ तो, कुछ नहीं तो सही, कुछ तो सही होना चाहिए, मतलब कुछ तो हम कर ही सकते हैं कहीं ना कहीं। तो यही है। अभी वैसे तो ये वैक्सीन कहीं ना कहीं एक हज़ार one thousand sixty three people में टेस्ट की गई है, लेकिन अभी देखा जा रहा है कि इसका कैसे स्पाइक होता है। अभी आ, का, जो फार्मास्यूटिकल कंपनी कंपनी है वो भी दावा कर रही है कि कहीं ना कहीं इसके डोजेस बढ़ाए जाएंगे, जैसे अभी पंद्रह लाख डोजेज इसके बढ़ाए जाएंगे और कहीं ना कहीं ये एक लाख चालीस हज़ार ट्रीटमेंट कोर्सेज, मतलब कि एक लाख चालीस हज़ार लोगों का ट्रीटमेंट कर सकेगी पंद्रह लाख डोज। यानी कि आप मान लीजिए कि इन्होंने ये बोला है कि जो वेंटिलेटर पे आदमी होगा, जो वेंटिलेटर पे आदमी होगा उसके लिए कहीं ना कहीं, उसके लिए कहीं ना कहीं दस डोजेज़ की आवश्यकता होगी, दस डोजेज़ की आवश्यकता होगी उसके रिकवरी रेट को कम करने के लिए, मतलब कम करने के लिए। और कहीं ना कहीं जो वेंटिलेटर पे नहीं है, जो इतनी सीरियस कंडीशन में नहीं है, उसके लिए कहीं ना कहीं ये ड्रग पाँच दिन के लिए, पाँच दिन के डोज में भी काफ़ी हो जाएगी। तो यही उन्होंने कहा है जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है। लेकिन अब क्या हम ये समझें कि अब ये, ये कंपनी एक और दावा कर रही है कि ये पाँच पाँच लाख इसके ट्रीटमेंट कोर्सेज बना देगी अक्टूबर तक। और अक्टूबर तक मैंने आपको बताया कि कहीं ना कहीं सितंबर अक्टूबर तक हमारी कंपनी जो सिग्नम इंस्टीट्यूट और कॉर्डिनेक्स, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके देख लीजिए कोरोना वायरस वैक्सीन के बारे में, उसमें मैंने आपको सब कुछ बता रखा है कि वो कब तक करेंगे। तो सितंबर उन्होंने भी बोल दिया कि सितंबर अक्टूबर तक, और यहाँ पे ये लोग भी कह रहे हैं कि अक्टूबर तक ये लोग कर देंगे। तो इस हिसाब से हमें ये देखना होगा कि आने वाले टाइम पे क्या हमें बोला कि जो मतलब आने वाले टाइम में हमें देखना होगा कि क्या हम जो एग्जिस्टिंग पैथोजेंस हैं और उनकी जो ड्रग्स हैं क्या उन्हें यूज़ कर बेकार सी बीमारी के लिए, तो ये देखना होगा। बहुत अच्छी अपडेट्स आ, आ सकती हैं इसके आने वाले दिनों में। तो फॉलो करिए हमारे चैनल को मिस्टर सनलाइट, और ऐसे ही आपको वीडियोस हम लाते रहेंगे। तब तक के लिए सब्सक्राइब करिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आते रहे आपके मोबाइल पर, और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ी बात यहाँ पे आ रही है कि अगर इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, अगर इसका कोई कंडीशन ऐसे पर्टिकुलर फार्मास्यूटिकल कंपनी ये भी कह रही है कि हमें पता नहीं है कि ये सही करेगा कि नहीं करेगा, तो हम ये भी कह सकते हैं दोस्तों कि अभी इतना कुछ श्योर नहीं है, पहले इसको टेस्ट किया जाएगा। अभी तो एक हज़ार लोगों में किया, अभी देखा जाएगा कि कितना और इसका बेहतरीन रिजल्ट आता है, एक बड़े स्केल में थोड़ा देखा जाएगा, क्योंकि यूएस ने तो उसको ऑथराइज़ कर ही दिया है। तो देखते हैं, a lot to learn, a lot to learn as always. तो हम यही पता करेंगे कि हाँ यार ये जो एंटीवायरल ड्रग है क्या इससे कहीं ना कहीं जाकर हमें थोड़ा बहुत मदद मिलती है कि नहीं, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत ही मदद मिल जाती है तो ये भी हमारे लिए बहुत यूज़फुल होगा। देखिए आखिर में इन्होंने लिखा भी है, this is an important step An option available to clinic clinicians to treat those hospitalised with COVID nineteen. की इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, कुछ ना कुछ तो होना चाहिए ना यार, कुछ ना कुछ कुछ नहीं है तो उससे कहीं सही तो ये होता है कि कुछ तो हो जाए। तो वही है कि अब effectiveness of remdesivir is limited, कि जो इफेक्टिवनेस है कि हमें पता भी नहीं है, ये लिमिटेड ही इफेक्टिवनेस है कि थोड़ा सा ये मदद करेगी, लेकिन कुछ भी हो थोड़ा सा भी कर ले वही काफ़ी है, क्योंकि इस लॉकडाउन को हम तक कब तक झेलेंगे, क्योंकि हमें अपने आप इकॉनमी को तो बूस्ट करना ही पड़ेगा, उसको ग्रो करना पड़ेगा, लोगों की नौकरी जा रही है यहाँ पर, काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो दुनिया बिजनेस ठप हो चुका है, लोग रुक चुके हैं, लोग मेंटल डिप्रेशन में जा रहे हैं इस इस टाइम पर, क्योंकि देखिए आप एक human as a social animal होता है, उसे घूमना फिरना पूरा पसंद होता है, लोगों से मिलना पसंद होता है। तो आप जब वो इतने अगर इंडिया की बात करें पैंतीस छत्तीस दिन हो गए हैं और सत्रह दिन का लॉकडाउन और बढ़ गया है, तो इस हिसाब से हम ये देखेंगे कि अब मेंटल डिप्रेशन भी बहुत हो जाता है, मेंटल स्ट्रेस हो जाता है कि घर में बैठे रहो, अगर नौकरी नहीं है, किसकी नौकरी छूट गई, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो अफेक्ट करती हैं। तो हमें कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव आउटकम सोचना पड़ेगा, चाहे वो कुछ भी हो। अगर हम देखें तो इस हिसाब से यूएस ने इसे ऑथराइज़ कर दिया है। दूसरा रीज़न हो सकता है कि पॉलिटिकल इशू भी हो सकता है डोनाल्ड ट्रंप का, कि उन्होंने जितनी अच्छी इकॉनमी बनाई थी वो सब डूब गई थी, और काफ़ी बार आपने सुना होगा कि वो चाइनीज़ वायरस करके इसको बुलाते हैं, क्योंकि उन्हें गुस्सा आता है कभी कभार कि यार हमने इतना अच्छा काम किया था, वो सारा चाइना ने एक बार आके वायरस ले आया और सब बर्बाद कर दिया। तो ये काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो कि यूएस ने ऐसी चीज़ों को ध्यान रख के सब चीज़ों को लिया है। तो हम देखते हैं कि आने वाले टाइम में क्या इंडिया और बाकी कंट्रीज़ में भी क्या हो सकता है, क्योंकि अभी अभी तो ये यूके, फ्रांस, इटली और साउथ कोरिया जैसी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में भी थोड़ा मतलब हो रहा है, जहाँ पर ये कोरोना वायरस डिजीज़ ज़्यादा फैली है, ज़्यादा लोगों को अफेक्ट किया, वहाँ पे देखा जा रहा है। तो देखते हैं इंडिया में ऐसा कुछ होता है कि नहीं। तब तक बने रहिए हमारे साथ, मैं अपडेट कर दूंगा आपको। तो subscribe Mister Sunlight channel. Thank you and have a nice day ahead.